हलो फ्रेंड्स, most welcome to my youtube channel, आज मैं आपको अपने वीडियो में easy method से कुर्ती की cutting और stitching दोनों बताने वाली हूँ, वीडियो पसंद आये तो जरूर लाइक और शेर कर दें, साथी चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, तो इसका नाप मैंने लिख रखा है कुर्ती शोट है 33, ज दोनों में round neck है, तो इस नाप समय कुर्ती की cutting करनी है, मेरे पास fabric है 2 मीटर, तो सबसे पहले हम लंबाई में इसको नाप लेंगे 35, यानि कि नोर की side से हमेसे लेना है लंबाई में, दो इंच जादा जिसे 33 इंच की कुर्ती बनेगी लंबाई में, ये 33 इंच ले लिया मैंने, और इसे हमको करना है एक बार overfold, यानि कि 4 फोल्ड हो जाएगा ये कपड़ा, और इसको लगबग मैंने ले लिया है, और यहाँ पर देखे, shoulder है 14 इंच, यानि कि 7, लेकिन अब हमें ये 7 लेना नहीं है, जिस तरह से हम blows में, पीछे गले के अकौर्डिंग कम करते हैं, उसी तरह से हमें इसमें भी पीछे के गले के अकौर्डिंग कम करना है, यानि कि 8 इंच गला है, तो हम इसमें से 5 इंच कम कर लेंगे, उसके बाद, आर्म होल के लिए निशान लगाएंगे, 7 इंच पर, और ये इसको हम सीधा कर लेंगे, अब देखे, कहां-कहां में निशान लगाना है, सबसे फर्स्ट जो निशान है, वो है 10 इंच पर, यह हो जाएगा हमारा चेश्ट का निशान, उसके बाद, 14 इंच पर, यह हो जाएगा हमारा कमर का निशान, और 20 इंच पर हो जाएगे हमारा हिप का निशान, यानि कि यह तीनों पर आप सीधी लाइन कर लें, कई लोगों का कहना है, कि जो आर्म हो लेते हैं, उसी पर चेश्ट का निशान लगता है, तो ऐसा अगर आप करेंगे, और चेश्ट में अगर ज़्यादा डिफ्रेंस होगा, तो वो चेश्ट पर फसने लगेगा कुरता, अब दिखें सीना है, 30 इंच, अब यहाँ पर यह जो मेजर्मेंट है, वो बोडी से लिया हो है, इसको आप लूजिंग दिना चाहते हैं, तो एक इंच लूजिंग, इसक मैंने लिया है, 77 इंच, यहाँ पर हिप का निशान, तो यह हिप जो है, मैंने लिखानी 34 हिप है, यानकी 8 इंच, अब देखें, यहाँ जो निशान था, यही निशान हमें उपर आर्म होल वाली लाइन पर लगाना है, और इसको सीधा कर लेना है, अब हम रख लेंगे इसम इंच, और इतना ही रखना सही रहेगा, इससे ज़्यादा मैं फिर जो लाता है, और यहाँ से गेर देखें, जो आपने किया था, लगबख 10 इंच आईए, जिसमें एक इंच उलटा जाएगी, दोनों साइड वाली, और यह आर मॉल की गोलाई देंगे, यह 20 इंच वाली जो लाइन है, यहाँ पर हम कट लगा लेंगे, यहाँ तक हमारा कुड़ता जो है, वो खुला रहेगा, उसके बाद, उपर से हमें इसे अलग कर लेंगे, दो इसम डिवाइट कर लेंगे, अब देखे, इसम से एक इसम निकाल लेंगे, दोनों इसो को अलग-अलग कर लेंगे, अब देखे, पीछे का गला जो है, मारा 8 इंच है, तो यहाँ से मैं ने लिया इसको, सवा 2 इंच, और 8 इंच, इसकी लंबाई, जिससे 8 इंच बन जाएगा गला, और नीचे से आप इसको, हल्की सी चोड़ाई दे सकते हैं, बहुत जादा नहीं, लगबग 2 इंच, और राउंड नेक है, और पीछे वाला गला तो है, वो हम बना लेंगे, पट्टी से, उसके बाद आगे के लिए, आगे के लिए भी वैसे तो राउंड नेक है, लेकिन हम इसे बनाएंगे बुकरम से, तो सिर्फ एक लाइन बना लें, बीच वाला सेंटर, और कट लगा लें थोड़ा से, और यह है आर्म हॉल, अब यहाँ पर हमारा मार्जिन तो 3.5 इंच, तो यहा यानिकी एक इंच उलट के लिए छोड़ देते हैं, यह साड़े 3 इंच और अधा इंच मार्जिन, यानिकी टोटल हो जाती है, पांच इंच और यहाँ से हम इसका निशान लगाएंगे, 0.5 इंच पर यह हमारी गोलाई है, 11 इंच, अब आप देख रहे हैं, स्लीव जो है, साड़े 3 इंच की है, छोटी है, तो हम इसको थोड़ा सा लूज रखेंगे, यानिकी 6 इंच और यहाँ पर 1 इंच ज्यादा हो जाएगा, 7 इंच, और यह 1.5 इंच का मार्जिन ज्यादा छोटी स्लीव का अगर आफिटिंग करते हैं, तो वो खिचाव आ जाता है, तो इसलिए हमने इसकी मोहरी जो है, 12 रखी है तो इस तरह से मारी स्लीव कटिंग हो जाएगी, कटका निशान लगा देंगे और आगे के लिए 200 को गुलाई देनी हैं अब देखें, यहाँ पर हमें गला जो है, वो बनाना है बुकरम से, तो इस पर सेंटर का हमने निशान लगा रखा है अब सबसे पहले हम बुकरम कटिंग कर लेंगे, तो गला हमें साड़ अच्छा बनाना है, तो इसकी लंबाई ले लेंगे हम 7 इंच और इसकी चोड़ाई जो है, उपर से लेंगे हम धाई इंच जिससे 5 इंच का गला बनेगा चारो तरफ से बुकरम लगबग 1 इंच रख सकते हैं आब झांगे मेंपा इंचे हुआ साफी बुकरम से लेंगेऩे जो है। तो ये राउंड नेक में आप डिजाइनर भी बनाते गला तो इसी पैटर्न से आप बना सकते हैं तो मैंने इसको कपड़े पर चिपका लिया है अगर आपके पास सिंपल बुक्रम है तो आप उसको सिलाई के साथ में अटेच कर सकते हैं और आधा इंच जो दूरी से हमने कपड़ा कटिंग किया था उसको हम फोल्ड कर देंगे तो इस तरह से फोल्ड हो जाएगा अब हम इसको डबल फोल्ड करके इसका भी सेंटर निकालेंगे और जो कूर्ती का सेंटर था उसको रखनाया में आप चाहें तो पिन वगेरा लगा कर इसको अटेच कर सकते हैं या फिर इस तरह से सिलाई लगा कर बीचो बीच अटेच करते हैं ताकि वो सिरके ने और अब हमें चारो तरफ से इसको सिलाई लगानी है ये सिलाई हमें बुक्रम पर नहीं चलानी है विल्कुल बुक्रम के पास पास चलानी है ये देखे बुक्रम के पास पास हमें सिलाई चला लिए अब थोड़ी दूरी से इसको कटिंग करना है बहुत ज़्यादा कपड़ा यहाँ पर नहीं छोड़ना है क्योंकि फोल्ड कंड में फिर सल्वट आ जाती है जरा जरा साही ही रखना हमें कपड़ा और जहान पर हमारी गुलाई है वहाँ पर आपको इसको कट लगाने है बस सिलाई नहीं कटे इस बात का ध्यान रखें कट लगते वक्त और फोल्ड करने के बाद मैं कॉनर póनर पर एक सीलाई लगाने है आप चाहें तो प्रेस से बेस को जमा सकते हैं और दूसरे साइड अगर आप से लही चलाते हैं तो से लही चला सकते हैं और मैं यहाँ पर करने वाली हो तुरपई तो इसलिए मैं उसे ऐसा ही रहने दूँगी अब यह है पीछे वाला नेक जिसे हमें औरेव पट्टी से बनाना है तो एक इंच की औरेव ले लिये मैंने अब जहां तक सीधा है वहां तक हमें इस पट्टी को खीचना है हलका सा और जहां गले की गुलाई आ जाती है वहां पर हम इसको लूज रखेंगे और जैसे हमने आगे कट लगाया था गुलाई गुलाई में उसी तरह से पीछे भी इस तरह से कट लगाने है और अब इस पट्टी को बिठाने के लिए पट्टी पर एक सिलाई लगा देंगे अब दीके पट्टी को बाद में फोल्ड करेंगे पहले रखेंगे हमारे शोल्डर जोइंट करेंगे यानिकी जो हमने अगला इससा तयार कर रखा है उसे हम इस पर अटैच करेंगे पट्टी को छोड़ते हुए जो पीछे की पट्टी है उसको छोड़ते हुए शोल्डर अटैच करने के बाद इस पट्टी को उम फोल्ड करेंगे ये इस तरह से तुरपई करने है तो ये मशीन जो है थोड़ा सा दूरी पर चला ले और तुरपई करने के बाद इस मशीन को निकाल लेना है और ये हमारी स्लिप जो मैंने एक इंच आगे से फोल्ड कर दिये अब ये जो निशान है जब हमने कटिंग किया था वो निशान है तो यहाँ पर हमें चलानी अपनी सिलाय और स्लीव ना प्लेनी हैं अब बारार रखनी है यानि कि हाफ हो जाएगा चैंज अब इसके पास-पास में आप एक दूसी लाई और चला ले यहां तक हमें फोल्ड करना है तो फोल्ड हमें इस तरह से करना है एक इंच का फोल्ड करना है और सबसे पहले कॉनर से शुरू करना है उसके बाद दूसी सिलाई से इसको फोल्ड करना है और इसी तरह से फिर हमें नीचे भी फोल्ड करना है दो सिलाई के साथ में तो फ्रेंज आपको मेरा वीडियो कैसा लगा पसंद आया तो जरू लाइक और शेयर करते है और आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्ली जल्दी से सब्सक्राइब करें साथी बैल आइकन पर भी क्लिक करें थैंक्स फॉर वाचिंग